भारती किसान यूनियन महाशक्ती गरजी केंद द्वारा पास किये गए तीन किर्शी बिलो के खिलाफ मुढ़ा पांडे में भारती किसान यूनियन महाशक्ती ने किसानों को एक बड़ी समभा को संबोधित करते हुए केंद सरकार द्वारा पास किये गए तीन किर्शी बिलो को काला कानून बताते हुए उन्हें वापस लेने की मांग की है और केंद सरकार को चिताबनी देते हुए कहा है कि अगर केंद सरकार इन बिलो को वापस नहीं लेती है तो पंजाब के किसानों की तरहां उत्तर प्रदेश में भी हर तहसील से लेकर सभी दि बेचेंगे तो वही भाड़ती किसान यूनियन के राश्टी अधिया शिठाकुर धर्मेंदर सिंग ने भाश्वा सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा है कि किसानों ने ही भाश्वा को जमीन से उठाकर आस्मान पर बढ़ाया है अगर भाश्वा सरकार किसानों की जिस त मेडिया में निकला है सोसल मीडिया और अख़वार के माद्यम से समय देखा भी है परसों के अख़वार में तो वहां टोटल मेरी यूनिन पुल कर नीचे पड़े हुए उन्होंने कोई ऐसा मैदान भी नहीं दिया जिससे कि हमारी किसान मजदूर अच्छी जाएक पर अगली बात दोग पत्यों की सरकार रही है किसानों की सरकार नहीं है अगर सरकार किर्सी बिल वापस नहीं लेती है कुछ एमेडमेंट करने की बात कर दिया किसान उसको मानेगा किसान की सी किमत पर नहीं मानेगा चकाज जाम करगा पूरे भरत में चोटे रोड हो जो बड़े हों मरेगा और मारेगा चलो हो पुलिस से गोली कितने किसानों को आप मरवाएंगे किसान की तरफ अइनों आत्तक यह सोचा कि इस कौरोना महामारी में इस किसान मजदून ने बड़ा साथ दिया है सरकार का और कोरोना महामारी नमदने के लिए अपने घर में सोक्षित रहे हैं मौके पर मुणा पंडे से मंडल अध्यक्ष विक्की चौधरी फिरासत रविंद्र सिंग प्रदीफ सिंग सतेंद्र सोनूर प्रजापती आदी मौजूद रहे किसान लोको गुंडा बताया है और बड़ी उन्होंने गलत बात कही है उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था किसान लोगो गुंडा बताया है किसान गुंडा कहा है ठीसान तो अन्धाता किसान मजबूर नहीं मजदूर है और किसान अंधाता ले वह हिंदूस्तान का पेट भरने का क्ती अब हम तीन तरीक में दिल्ली पूछ करेंगे और वहां सरकार से अपनी मांग को मनवाकर रहेंगे हैं कि दिन लोग गान के जामा पर जाने का यहां से हमारे यहां से करीब साथ गाणियां एक संतिंग जाएंगे